Hello students, welcome to NumberX. इस वीडियो में मैं आपको geometric construction करने के लिए दो free software बताने वाला हूं, जिससे आप आसानी से geometry के सारे कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि मैं इसमें रूलर, कंपास, प्रोटेक्टर इन सब के यूज बताने वाला हूं। एक्चुअली geometric construction के free software से ज़्यादा एक्यूरेट है बोलना कि दो web application है जिसको आप H T T P S W W dot triumph cloud dot com पे एक्सेस कर सकते हैं। दूसरा है W W dot mathpad dot co dot U K. इन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लेकिन इम्पोर्टेंट क्या है कि इसमें कैसे आप कंस्ट्रक्शन करेंगे। फॉर एग्जांपल, मैंने एक angle बनाया है। इस तरह से आप कंपास को और रूलर को लेके कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। दूसरा कंस्ट्रक्शन मैंने किया है mathpad dot co dot U K पे। इन चीज़ों को कैसे आप करेंगे अभी इस वीडियो में वन बाय वन आप सीखेंगे। यदि आप 60 डिग्री का angle बनाना चाहते हैं तो न्यू पेज यहाँ से खोल लीजिए। अभी मैं यूज कर रहा हूँ triumph cloud dot com और यहाँ से न्यू पेज इंसर्ट करने के बाद आप क्लिक कीजिए मेजर टूल्स। इसमें आप देखेंगे फर्स्ट में है रूलर, सेकंड में है सेट स्क्वायर, थर्ड में है प्रोटेक्टर, फोर्थ में है कंपास। तो हमें angle कंस्ट्रक्ट करने के लिए पहले एक लाइन ड्रॉ करनी होगी, इसलिए मैं यहाँ पे रूलर पे क्लिक जैसे ही करेंगे ये रूलर आ जाएगा। इसमें खास बात क्या है कि ये इंच और सेंटीमीटर दोनों में है। यदि आप चाहते हैं कि इस रूलर को रोटेट करें तो आप रोटेट कर सकते हैं। ये जीरो पॉइंट के अबाउट रोटेट हो रहा है, आप यहाँ आसानी से देख सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि 15 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करें तो इसमें तो दिख नहीं रहा है, तो इसके लिए आप इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट स्टेप है हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है। लाइन ड्रॉ करने के लिए आपके पास पेन टूल है, यहाँ पे पेन आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इरेजर भी है, यदि आपने कुछ इरेज करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ये है सिलेक्शन टूल, यहाँ पे है मार्कर, यहाँ पे है लाइन टूल, ये है ग्राफिक्स ऐड करना है आपको तब, ये टेक्स्ट ऐड करना है तो यहाँ पे है बिन। यदि आपने कुछ एक्स्ट्रा इसमें ड्रॉ कर दिया है तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। इन सारे टूल्स को यदि आपको समझना है तो मैं आगे के वीडियो बनाऊंगा, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा सो that आपको नोटिफिकेशन मिले और इन सारे चीज़ों को यूज करना आप वन बाय वन सीख लें।
मैं सबसे पहले पेन टूल लूँगा। आपके पास कलर के ऑप्शंस हैं, यहाँ पे आप कलर चूज कर सकते हैं। आपके पास फोर ऑप्शन है अभी। यदि मैं एक कलर चूज कर लिया और फिर मैं चाहता हूँ कि नहीं मैं कलर चेंज कर लूँ, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। आपके पास बहुत सारे कलर हैं, ये आपकी चॉइस है कि आप कौन सा, केवल आप कर्सर रख के इस कलर बार पे ड्रैग करते जाइए और फिर यदि पार्टिकुलर पॉइंट पे आपने क्लिक कर दिया तो यहाँ नीचे से ग्रेडियंट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने ब्लू कलर सेलेक्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पे जीरो पे रख के एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। उसके बाद अब मुझे चाहिए कंपास। मैं यहाँ पे कंपास लेके आऊँगा। ये छोटा कंपास है, इसके साइज को आप बढ़ा घटा सकते हैं। ओके, अभी आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ ताकि आप देख पाएँ। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, ये हॉरिजॉन्टली इसको ओपन कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। यहाँ पे ऊपर angle दिखा रहा है कि आपने कितने से ओपन किया है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे रख लीजिए, इस पॉइंट पे यदि आपने रख लिया, ओके। फिर आप इतना angle बनाने के लिए इतना आर्क ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप क्या करेंगे, आपको बाय डिफ़ॉल्ट ये ब्लैक कलर पेन सेलेक्टेड है यहाँ पे, आप चाहें तो यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे रेड कलर चेंज कर दिया, देखिए पेन का कलर चेंज हो रहा है, ब्लू, ग्रीन, आप जैसे चाहें वैसे कलर चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अभी रेड करने वाला हूँ इसको। उसके बाद यदि आपको आर्क ड्रॉ करना है तो आप यहाँ से इसको रोटेट करेंगे, ठीक है। रोटेट कर लिया आपने। उसके बाद इसको आप यहाँ से क्लिक करके सीधा कर लीजिए। फिर आपको करना क्या है, यहाँ पे रख के दूसरा आर्क ड्रॉ कर लीजिए। इस समय मैं पेन का इंक चेंज कर रहा हूँ और इसको मैं रोटेट करने वाला हूँ। अब जो इंटरसेक्शन पॉइंट है, इस पे यदि मैं एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ तो 60 डिग्री का angle फॉर्म हो जाएगा। इसके लिए यहाँ से मैं लाइन टूल सेलेक्ट कर रहा हूँ और फिर यहाँ से मैं इसको कनेक्ट कर दूंगा। तो जो लोग online क्लासेज ले रहे हैं या स्टूडेंट जो खुद से ड्रॉ करना चाहते हैं, उनके लिए ये काफ़ी आसान काम हो जाता है। इस तरह से जो angle यहाँ पे बनेगा वो 60 डिग्री का होगा। अब आपको मैं बताऊंगा कि मैथ पैड को कैसे आप यूज करेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको ड्रॉ किया है angle को, अभी मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। angle ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले आपको एक लाइन ड्रॉ करनी होती है। इसमें ध्यान दीजिए टूल्स कुछ अलग अलग दिखेंगे आपको। यहाँ से है पेन टूल, आप यहाँ पे कलर के ऑप्शंस रेस्ट्रिक्टेड हैं। आप टोटल एट कलर है आपके पास, तो मैं ब्लू कलर चूज कर रहा हूँ। आप यहाँ से लाइन ड्रॉ कर लीजिए, कंपास के पिन को जीरो पर रख लीजिए, फिर इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें यहाँ पे एक छोटा लॉक दिया है, इससे आप कंपास को लॉक कर सकते हैं, जो कि ट्रायम्फ क्लाउड वाले कंपास में ये फैसिलिटी नहीं थी। मैथ पैड में जो कंपास है उसमें एक अच्छी बात क्या है कि आप इसको यहाँ पे क्लिक करके लॉक कर सकते हैं। ये लॉक हो गया, अब आप इसमें ड्रॉ कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, ट्रायम्फ क्लाउड में आपको यहाँ से ड्रैग करना होता होगा, इसमें आपको हैंडल के पास से ड्रॉ करना है, ये डिफरेंस है। तो थोड़ा हमें ऐसी चीज़ों को सीखना होगा। यहाँ से अगेन मैं थोड़ा कलर में चेंज कर लेता हूँ और इसको मैं रोटेट करूँगा और फिर मैं जैसे ही यहाँ पे ब्लैक वाले पोर्शन पर लेके आऊँगा इसको यहाँ से मैं ड्रॉ कर सकता हूँ। अब मैं इसको यहाँ पे हटा के अब मैं यहाँ से इसको लाइन टूल को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ये कलर चूज करूँगा, कलर में ले रहा हूँ यहाँ पे ब्लैक, और आप यहाँ से आसानी से इसको कर सकते हैं। ये angle हो गया 60 डिग्री का। यदि आप चाहते हैं कि कम्प्लीटली इन दोनों web application को सीखना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आगे के वीडियो बनाता रहूँगा। आपको जो भी डाउट्स होंगे कमेंट में लिखते जाइए, मैं सब्सिक्वेंटली वीडियो अपलोड कर दूंगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। Thanks for watching.